सीरियल kumkumbhagya में आ गया है बहुत ही धमाकेदार ट्विस्ट, जहां पर अब Purvi और Rv दोनों मांगने वाले हैं साहिल से मदद। वेल, आपको बता दें कि यहां पर साहिल जब जस्सी को देख लेता है तो वो वो नेहा से ब्रेकअप करके चला जाता है, जिसके बाद अब यहाँ पर नेहा पहुंच जाती है Rv Purvi के डाइवोर्स के लिए और वो उन पेपर्स पर साइन भी करवा लेती है, वो भी चालबाजी से। जी हाँ, असल में यहाँ पर होता कुछ ऐसा है कि पहले ही मोनिशा ने समझा दिया होता है कि तुझे ना किसी भी तरह बस Purvi को ये एहसास दिलाना है कि तेरा ब्रेकअप नहीं हुआ है, जिसके बाद अब यहाँ पर नेहा बिल्कुल ऐसा ही करती है, वो जाती है बाहर और कॉल पर अब झूठ मूठ के बात करती है और कहती है कि thank you, तुमने मुझे माफ़ कर दिया, अच्छा है हमारा ब्रेकअप नहीं हुआ, मैं तो बस यही चाहती हूँ दोनों भी पेपर्स पे साइन ना करें। और Purvi ये बातें सुन लेती है और उसे गलत लगता है, उसे लगता है कि शायद इनका पैचअप हो गया है, ब्रेकअप नहीं हुआ, जिसके बाद अब वो जाती है और रोते रोते पेपर्स पर साइन कर देती है और रूम में जाकर बहुत ही ज़्यादा रोते गिड़गिड़ाते परेशान होते नजर आती है। यहाँ पर दिया भी पहुंच जाती है, तभी यहाँ Purvi दिया से कहती है कि अगर ये थोड़े दिन का डाइवोर्स जिंदगी भर के डाइवोर्स में बदल गया तो इसके बाद अब यहाँ पर बहुत ही इमोशनल सा मोमेंट्स हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ अब जो Rv है उसका दिल भी टूट चुका है कि कहीं ना कहीं वो भी प्यार करने लगा है Purvi से, लेकिन बस बात यही है कि वो अभी तक एक दूसरे से अपने प्यार का इजहार नहीं कर पाए हैं। तो यहाँ अब नेहा जैसे ही पेपर्स पर साइन हो जाता है वो बहुत खुश हो जाती है और सभी के आशीर्वाद लेने की बात करने लगती है, लेकिन Rv वो मना कर देता है। तो यहाँ पर अब जो नेहा है वो खुद ही आशीर्वाद लेने लगती है, लेकिन तभी दादू कहते हैं हाँ हाँ ठीक है, मैं आशीर्वाद देता हूँ कि जो भी Rv के लिए सही हो ना बस तुम वही करो, जिससे अब यहाँ पर मोनिशा थोड़ी सी डाउट में आ जाती है, उसे लगता है कि ये क्या हो रहा है, आखिर दादू इसे, इसे आशीर्वाद क्यों दे रहे हैं। तो अब सीरियल में बहुत ही इंटरेस्टिंग सा ट्विस्ट आने वाला है, क्योंकि यहाँ Rv और Purvi को जब कुछ समझ नहीं आएगा तो वो जाएंगे साहिल के पास उससे मदद मांगने के लिए। असल में तो वो पता करने वाले हैं कि आखिर इनका ब्रेकअप हुआ नहीं हुआ या शादी कैसे रोके, लेकिन उन्हें पता चलेगा कि इनका ब्रेकअप तो हो चुका है, मतलब कि इन्हें बेवकूफ़ बनाया गया है। तभी यहाँ पर अब जो Purvi है वो रिक्वेस्ट करती है साहिल से और कहती है कि तुम ही हो जो हमारी शादी को बचा सकते हो, बस एक बार चलो और इस शादी को किसी भी तरह रोक दो। जिसके बाद अब यहाँ पर साहिल पहले तो मना करेगा, लेकिन जब Purvi को ऐसे रोते गिड़गिड़ाते देखेगा तो वो सोचेगा कि कहीं सच में तो नेहा इन लोगों के साथ गलत नहीं कर रही है। उसके बाद अब वो इन दोनों की मदद करने वाला है। तो देखना इंटरेस्टिंग होगा कि आखिर किसका पलड़ा भारी होता है इस बार, क्योंकि दूसरी टीम में भी तीन लोग और अब इधर भी तीन लोग, या फिर कहें कि पूरी फैमिली के साथ हैं ये लोग। तो आप हैं कितने एक्साइटेड, क्या आप चाहते हैं कि शादी रुक जाए और मोनिशा का चेहरा सभी के सामने आ जाए? आप हैं कितने एक्साइटेड, हमें कमेंट करें। ऐसे खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।